सर मेरा कुछन है कि तो आदारे का मुल्यांकन कब लिया जाता है और जो प्रवेट इस्पूल से नीजी विद्याले से आते हैं उन बच्चों का मुल्यांकन परवेश के समय किस परकार लिया जाता है देखे सर हमारे विद्याले में CC विद्याले हम सभी के पास हमें आदारे का आंगलन उन बच्चों का करना है जो CC से नहीं दुड़े वे हैं नोन सीसी विद्याले से अपने पास कोई भी बच्चा आता है या आईू के अमरूट कोई भी बच्चा हमारे पास परवेश लेता है उसका आधार रेता आमलन करना है धरी बात पतिस्ताफन की पतिस्ताफन उन बच्चों पार करना है जो हमारे विद्याले में अध्यानरत है जो CC से लगाता है, जुड़े वे हैं, या कोई बच्छा अपने नजदी की विद्धाले से या अन्य कहीं से हमारे विद्धाले में परवेश लेता है, और वो CC विद्धाले से अग्यान करके आता है, तो हम उसके, जो हमारे पास परपत्र लेके आया है पिछे से, ऐसे और त बच्छा में ये लगता है कि पिछे जहां मलब दूसरे विद्धाले में उसके पदिस्थापन पर आपने को कोईशी परकार संका हो, या उनके पदिस्थापन करने का तरीका, यानि परसन पतर निर्मान का तरीका, पढ़ाने का तरीका आपने से बिन हो, तो हो सकता है बच गुरुजी, पॉर्ट Reports फाईल हम बच्चेको को नहीं दे सकते हैं। जब बच्चा टी-सी लेकर आता है, आप कभी भी पॉर्ट पॉलियो फाईल उनको नहीं दे। पॉर्ट फाल एक दस्ता वेज हैं, जो बच्चा हमारे पास रहा उसने वहां तक क्या सीखा। और ये भी ज्यान रखें कि आप जब ये चेक लिष्ट बरते हैं तो उसमें जितनी बुनियादी तसका दीम भी है और आप उनमें B, C, A या जो भी ग्रेट दे रहे हैं जबकि आपने योगात्मक आकलन या रचनात्मक आकलन बच्चे का लिया है उसमें उन दक्सताओं से सम बावगुद भी आप बच्चे को चेक लिष्ट में उसमें बरहें भी ग्रेट ये गलत है आपकी पोड़कों के भाई में या परशन पत्र में बोलना चाहिए अब जैसे एक उदारन के रूप में कक्स या दो कासा चोट्वाना उसमें दिया हुआ कि बच्च बच्च बच